अगर आप करना चाहते हैं रेलवे में नौकरी, बैंक में नौकरी या फिर एसएससी में नौकरी, तो आपको अब देनी होगी क्या भाई Cet. तो Cet कौन लेगा और पहली Cet कब होगी? पहली Cet, Cet का मतलब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, मतलब सभी के लिए एक प्री पेपर जो है कौन लेने जा रहा है, इस बारे में यहाँ पर आज हम जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं। तो यहाँ पर Cet की अगर मैं बात करूँ तो Cet की जो परीक्षा होनी है वो देखें कब होनी है। आप देख सकते हैं पहली परीक्षा जो है वो कब होनी है, सितंबर में होनी है। और इसे कराने की जिम्मेदारी किसकी है, इसके इसे कराने की जिम्मेदारी है एनआरए की। तो पहली जो परीक्षा कराएगा कौन कराएगा, एनआरए। एनआरए क्या है उसको भी समझेंगे और Cet क्या है उसको भी समझते हैं। चलिए देखते हैं पूरी खबर को। पहले चरण की परीक्षा कराएगा Cet एनआरए सितंबर से सरकारी नौकरियों के लिए प्रारंभिक स्क्रीनिंग ऑनलाइन परीक्षा कराएगी। तो यहाँ पर दो चीज़ें इन्होंने क्लियर की हैं। पहला ये कि जो आपका पेपर है वो सितंबर में हो सकता है, जो पहला Cet है वो आपको देखने को मिल सकता है सितंबर में। और दूसरा ये पेपर जो होगा ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन लाइन ना होकर ये पेपर परीक्षा कैसी होने जा रही है, ये होने जा रही है भैया ऑनलाइन। साथ साथ यहाँ पर जो कराने वाली एजेंसी है वो कौन सी है, वो है एनआरए। पूरी खबर देख लेते हैं क्या है। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की ओर से कांस्टेबल जीडी 2020 के बाद पहले चरण की स्क्रीनिंग ऑनलाइन परीक्षा की जिम्मेदारी राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी एनआरए को की ओर से 25 मार्च को घोषित होने वाली कांस्टेबल जीडी 2020 की परीक्षा आयोग की ओर से अंतिम स्क्रीनिंग परीक्षा होगी। मतलब ये परीक्षा जो है वो एसएससी ही कराएगा, लेकिन इसके बाद आयोग की ओर से पहले चरण का टीयर फर्स्ट की परीक्षा के लिए कोई विज्ञापन जारी नहीं होगा। सितंबर 2021 से एसएससी रेलवे और बैंकिंग की परीक्षाएं, देखिए एसएससी रेलवे और बैंकिंग की परीक्षाएं कौन कराएगा, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट Cet के माध्यम से होगी। मतलब सभी के लिए एक ही पेपर करा दिया जाएगा। Cet के जरिए पहले चरण में भर्तियों की छंटनी के बाद मूल भर्ती परीक्षा संबंधी भर्ती बोर्ड पूरी कराएगा। मतलब पहले स्क्रीनिंग होगी, प्री पेपर होगा, और उसके बाद जो भी परीक्षा, मतलब जो आपका मेन एग्जाम है वो आपका बोर्ड ही लेगा। मतलब अगर आप रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं तो रेलवे बोर्ड ही आपका पेपर लेगा। अगर आप बैंक में नौकरी करना चाहते हैं तो आईबीपीएस मतलब बैंक ही आप, आपका जो है पेपर लेगा। और अगर आप एसएससी में नौकरी करना चाहते हैं तो एसएससी ही आपका मेन लेगा। केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों के अतिरिक्त बैंक और railway group बी और सी स्तर की नौकरियों के लिए भर्ती परीक्षाओं में उम्मीदवारों की स्क्रीनिंग के लिए सरकार ने एनआरए का गठन। Cet के जरिए पहले कर्मचारी चयन आयोग मतलब एसएससी, रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी और बैंकिंग कर्मी चयन संस्थान मतलब आईबीपीएस के लिए उम्मीदवारों की स्क्रीनिंग करेगी। मतलब छंटनी का काम कौन करेगी, ये करेगी एनआरए। मतलब Cet के जरिए छंटनी हो जाएगी। पहले चरण की परीक्षा के बाद दूसरे चरण की परीक्षा के साथ चयन प्रक्रिया पूरी कराने की जिम्मेदारी एसएससी, आईबीपीएस और आरआरबी की होगी। जैसे मैं पहले ही बता चुका हूं कि अगर आप रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं तो आप आरआरबी का ही पेपर देंगे, मेन जो पेपर आरआरबी ही लेगी और आईबीपीएस आपका बैंक के लिए लेगी और एसएससी एसएससी की जितनी परीक्षाएं होती हैं उनके लिए। केंद्र सरकार ने स्पष्ट किया कि राज्य सरकारों की ओर से अपनी भर्ती के लिए पात्रता परीक्षा में उम्मीदवारों को मिले अंकों का उपयोग कर सकते हैं। साथ साथ इन्होंने ये भी कहा कि ये जो Cet होगा ये खाली केंद्र सरकार की नौकरियों के लिए नहीं, अगर कोई राज्य सरकार इस प्रारंभिक परीक्षा के जरिए अपने यहाँ कोई भर्ती कराना चाहता है तो वो भी करा सकता है, वो राज्य भी। आरआरबी, आईबीपीएस, एसएससी के बाद केंद्र सरकार धीरे धीरे दूसरी भर्ती परीक्षाओं की जिम्मेदारी भी एनआरए को सौंप कर उसे Cet के माध्यम से कराएगी। मतलब अभी ये एक तरह से मतलब प्रयोग है, तीन चीज़ों पर लिया है इन्होंने, किस पर, एसएससी पर, रेलवे पर और आईबीपीएस पर। उसके बाद जो है बाकी जो परीक्षाएं हैं वो भी इसी तरह से कराई जाएंगी और उसे Cet के माध्यम से आगे Cet में केंद्र की लगभग 20 भर्ती एजेंसियां शामिल होंगी। मतलब धीरे धीरे 20 भर्तियां जो हैं, जो भर्ती एजेंसियां हैं अलग अलग भर्तियां कराती हैं, उन सभी का Cet यही कराएगा कौन, एनआरए। तो ये पूरी जानकारी रही है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं, सरकारी नौकरी चाहते हैं, तो आपको आने वाले समय में Cet पास करना ज़रूरी होगा। तो Cet की तैयारी भी करते रहिए। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट तक के लिए धन्यवाद।